जैहिंद एवरिवन सो वेलकम बैक टो वेक्निंग क्लासिज देखो जेके सब्सक्राइब कर दिया अब आपको पूरी कंसेट्रेशन आपने एक्जाम की प्रिप्रेशन करने चाहिए आपकी बहुत जाएदा डिमार्टी के साथ साइंस टेक को कवर करवाओ देखो सबसे पहल पर इंकलूड करें आपने क्या करना जस्ट पैन नोट बूक लेकर बैठना जो इनफर्मिशन में यहां पर दिया वो लिखने की जूरूद नहीं है पीडिए आपके साथ टेलिग्राम में शेयर कर दूँगा बट उसके साथ जो एडिशनली बोलूँगा वो लिखते चलो और उसको कि कर लेहाँ इस स्वाइन इस पर चाहिए महीं को मैंने डिफेंट पार्ट निवायड कर दिया लग बना वीछा है इस तक उसे दिटिए करके करें प्रस्ट को बेज़ें कहां पर पहला मैंड मिशन है यह आपने याद है ठीक है कौन सिलेक्ट हुए हैं चार इंडियन एर फोर्स के पाइलेट हमने स्लेक्ट के हैं उसके साथ एक रोबोर्ट जाएगी जिसका नाम है वियो मित्रा इतना आपको याद है ठीक है अब इनके ना काम बन जाएगा अजित कृष्णन अंगत प्रताप और सुभांशु शुक्रा यह चार नाम थोड़ थोड़े आइडिया रखोगे यह चार परसन से एयर फोर्स के पाइलर्स हैं इंडियन एर फोर्स के पाइलर्स हैं जो इस रोके गगन यान मिशन में कहां पर जाएंगे स्पेस में जाएंगे लो अर्थ और्बिट में जाएंगे ठीक है उसके साथ हम एक रोबोट बेज रहें फीमेल रोबोट है जिसका नाम है व्यों में तर यह उसकी इमेज है और इसनों ने इस मिशन के लिए इसको लांच करा यह इनको एसिस्ट करेगी इन सारे पाइलर्स से पहले किस-kis ने बेजा हुआ है एक रश्या ने बेजा हुआ है और चाइना ने बेजा हुआ है तो यह पॉइंट भी आपको याद है तो इंडिया फॉर्ट कंट्री बन जाएगा वर्ल्ड का ठीक है डिस इस क्लियर कोई डाउट नहीं होना चाहिए हम लो आर्थ आप इसको माग कर पाऊगे ठीक है और इसके साथ नाम बिल्कुल याद रखना के लिए जिसको सेलेक्ट कर रहे है ठीक है नेक्स्ट इस इंपोर्टन इस सेटलाइट टेकनोलजी डे इस नौट वेरी इंपोर्टन नहीं था बट इस बार इसलीं इंपोर्टन था क्योंकि 50 सेलीप्रेट करें 50 साल हमारे हो गे किसको आरे बटा को लांच कि वे थीर iOS 5 क्या लांच हमने सेटलाइट है रही क्रें छो AMY फ्सक电 की इंड्या की फर्स इंडिया ने ह्पुर्ण बनाई थी आरे-गैश बर्चिक रिद्यट PhD में ऑकिक कभा और अंटा उसका नाम थे हुई थी बेसिकली यह हुई थी 19 April 1975 में तो देखो आप इसको 50 पूरे हुए थे इसलिए हमने सेटलाइट टेकनोलजी डे जो है वह सेलिब्रेट करा में ली किसने सेलिब्रेट करा यू आ राव सेटलाइट सेंटर है हमारा यू राव सेटलाइट सेंटर यह इंडिया में बने थी बट इसको लॉंच हमने रश्या के थुरू करवाया था 19 April 1975 में यहां पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं नेक्स अब देखो जो इस रोगे मिशन है ना जो इंडिया के अपने मिशन है उनको तो आपने पढ़ना है बट जो इंडिया को छोड़कि बा सबसे बड़ा मून करना है नासा ने लॉंज करना है बस इतना याद रखना सबसे बड़ा मून अबस इतना आपने क्लियर है यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं है नेक्स देखो प्राइम डिस्टों नरेंदर मोधी ने अन्वील्ड करा इंडिया का फॉस्ट मैंट पसंजर रोण वरुना आपने मैक्सिमम जो ड्रोन के बारे में सुना होगा द्यां से आपने जो मैक्सिमम ड्रोन पहुंचा रहें ठीक है दवाईयें पहुंचा रहें जब आपने कोवीड के टाइम पर सुना होगा तो बेसिकली ड्रोन के डिफेंट फंक्शन से अब मैक्सिमम जो ड्रोन होते वह असमें पर सब्सक्रेटा बट इंडिया का पहला मैंड प्रसेंजर ड्रोन मतलब इसमें लूंच करा और इस ड्रोन का नाम है वरुना किसने लॉपन करके लिखने बर्ट इसको बनाया कि इसे आपके लिए इंपोर्टन हो जाता है तो गसा पहस्ट अ वह उसने लांच किसको वरुना को लांच करें यह पुएंट आपने याद रखने क्या है प्राइम इस्टर मोदी ने अन्वील कर रहा है इंदिया का पहला इंडिया फरस्ट है मैंड पसंजर ड्रोन है जिसका नाम है वरुना किसने बनाया इसको सागर डिफेंस इंजिनियर प्राइवेट लिमिटीड पूने बेस्ट है और यह एक स्टार्ट अब है बस इतना याद करोगे तो काम बन जाएगा ठीक है आपको एक्जाइम में पूछे का त्यांटोंग वन मिशन किसका तो पहली बात ही चाइना का है बेसिकली इसमें क्या है यह ऐसी सैटलाइट सीर इस तरह का सेटलाइट सीरेस बनाएगा कि ग्राउंड से कोई लिंक ही नहीं होगा मतलब इंफरस्ट्रॉक्टर बनाने की जूरती नहीं पड़ेगी इसना याद रिखो त्यांग टॉंग मिशन किसका चाइना का और किसके लेटिड है स्मार्टफोन को कॉल को प्रवाइड सेटलाइट विदाउट यूजिंग ग्राउंड वेस्ट इंफरस्ट्रॉक्टर इतना आपको याद रखना त्यांग टॉंग चाइना मिशन ठीक है नेक्स्ट टीसाइट की फूल फार्म है टाटा सेटलाइट ठीक है टीसाइट वन ए बेसिकली क्या है यह एक सेटलाइट ह है जिसको ध्यान से सब्सक्राइट है जिसको स्पेस में डिप्लाइट कर दिया गया अब यह इंडिया की पहली इंडिजीनियस ली डिवलप है तो यह आपके लिए इंपॉर्टन हो जाती है और यह के पेबल है और सब मेटर रेजोलुशन ऑप्टिकल इमेजिंग मतलब ध सब्सक्राइट 1 जिसका नाम है टीसमें इसको चोड़ देगा है इसका काम किया है आर्थ को आब भेजना इससे क्या होगा बेसिकली इसकी रेजोलुशन बहुत अच्छी है तो बहुत क्लियर इमेजिस हमें मिलेगी इंडिया की पहली इंडिजीनेस डेवलप है इंडिया ने खुद बनाई है यह पॉइंट भी आपको याद रखने इतना याद रखो कि काम बन जाए ठीक ह इन्होंने टेस्ट फाइर करके स्टेज 2 स्टेज 2 मतव मतव क्लाम तूफुप्टी क्या है देखो क्या है और क्म च स्काइघ कम बना रहें विकू है यह difference अतना याद रखने विक्रम 1 क्या है एक ठीव स्टेज रोकेट है क् storms कारूँ एरो इसका बशन आन्म मतारा एं स्टेज 2 का नाम है कलाम 250 इसको इन्होंने टेस्ट फाइर किया है रिसेंटली इसलिए ये नियूज में था ठीक है तो हमारा करेंट अफेर बन जाता आपने इतना याद रखना है विक्रम वन जो अगर आपको एक्जाम में पूछे यह क्या है विक्रम वन जो है कि मल्टि इसको किसने बना रहे है इसको स्काइरूट यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं यह कुछ प्राणी नियूज है इंपोर्टन है कलपना चावला सेंटर की एक्जाम में पूछी जा सकती थी इसलिए कवर कर दी कलपना चावला सेंटर बनाया गया रिसर्च के लिए रिसर्च चाहे स्पेस साइन्स ओर टेक्नोलोजी में अगर आप रिसर्च करना चाता है कहां पर बनाया यह याद रखना है चंदिगर उनिवेस्टी में इसको इनेगरेट कर था डिफेस्ट मिनिस्टर राजना सिंग जी बहुत पुरानी नि इंडिया की पहली एसी रॉकिट फैसिलिटी है जो क्या बना रही है 3D प्रिंटीड इंजिस बना रहे कहां पर चिनई में अब यह भी एक हमारा प्राइवेट स्टार्टप बना रहा है उसका नाम याद रखना अगनिकूल कॉस्मोस दो तो आपने नाम भूलने ही नहीं कौन अगनिकूल कॉस्मोस और दूसरा स्काइड रूट एरोस्पेस स्काइड रूट एरोस्पेस क्या बना रहे है विक्रम वन मल्टि स्टेज लाउंच विकल बना रहा है ठीक है और उसकी जो स्टेज सेकेंड थे उसका नाम था कलाम 250 दूसरा आपने याद रखना कि की फूर कोंच करने विकल को बोलते तो यह स्माल्स रोकिद बना है जिसको लॉंच किया स्पेस्स के इस लो सभी पता चले सेंटलाइट अगे याद करीकर वह स्माल स्कों सभ् 6 याद करे लैना स्माल सेंटलाइट विम इसका नाम है नाम सिप्काइफ क्षी नाम से मीशन क्या है है सब्सक्राइब सुए किया ट chauffeur होиться जैसे हमने अपने चंदर्यान 3 mission भेजा वह मुन के साउथ पोल पर गया आपको पता है साउथ पोल मून पर गया और वहां से इंट्रमेशन हमारे लैंडर गया और विक्रम और प्रग्यान रोवर हमारा गया और वहां से इंफर्मेशन क्लेक्ट कर रहा है चाइन ने इसी तरह चैंग 6 जो है अपना लूनर मिशन बेजा है यह साउथ पोल आफ दो मून में यह भी गया इसका काम क्या है इंडिया के मिशन से थोड़ा अलग कैसे है क्योंकि यह पहले तो सैंपलिंग करेगा और वापिस भी आ जाए और पहली बार far side of the moon को study करेगा तो इतना आपको याद रखना है चैंग सिंग मिशन ठीक है नेक्स प्रीफायर क्या देखो प्रीफायर एक मिशन है किसका मिशन है नासा का यह आपको तो पहले यह पता होना चाहिए मिशन किसके नासा का इसकी फुल फाम है पोलर रेडियं प्रीफायर मिशन लॉंच करें नासा ने लॉंच करें ठीक है यह पॉइंट आपको याद अभी हम एक और मिशन पढ़ेंगे पीस मिशन उसमें पता चलेगा बिसके ओशन की स्टडी के लिए तो यह दो तिन आपको याद रखने तो पहला प्रीफायर मिशन किसका नासा का है किसको स्टडी करने के लिए आर्थ के जो पोलर रिजन से चाहिए और चाहिए वह एंटार्टिक हो ठीक है नेक्स्ट फ्लोड मिशन फ्लोड मिशन भी किसका मिशन है यह नासा का मिशन है ठीक है यह मिशन में है क्या है यह पहला जो लूनर रेलवेस सिस्टम है मतलब मू मून के ऊपर एक तरह का रेलवे सिस्टम प्रवाइड कर देगा मतलब मून के तू मून पर मून की सर्फेस के ऊपर आपको समान टांसपर्ट करना एक जगह से दूसरी जगह तो आप कर पाओगे में जो समान होता है तो वह कौन सा मिशन है फ्लोट मिशन फ्लेक्सिबल लेव वूड़न सेटलाइट है वूड़ की पहली वूड़न सेटलाइट है यह नासा और जपान की एर्योफेस एफ्लिटवरेशन जक्सा झाक्सा जैसे इंडिया के इस्ट्रों है जपान की जाक्सा नासा और जाक्सा मिलकर क्या बनाई है इन्होंने लिगनोसेट प्रोब यह वर्ल्ड की फॉर्स्ट वुडन सेटलाइट है इतना अपने याद रखने ठीक है अभी दिमाग में सोच आप प्री याद आ रहे है प्री फायर याद आना चाहिए आपको प्री फायर मिशन किसका था ना पर मून तो ऐसे आपको याद आना चाहिए जो व्यों मित्रा थी वह कौन थी फिमल रोबोट यह आपको याद आना चाहिए अगर आपको यह चीज़ें याद आ रही है गगन्यान सौरी में तभी आपका रिवीजन अच्छे से हो पाएगी त्रिशना सेटलाइट ठीक है त्रिशना सेटलाइट में इसको किसे में रहा है इस्टरों ने हमारी इंडियां की और फ्रेंच की इन दोने मिलकर रिश्रेजिशना सेटलाइट जो है उब वनाइए 2026 में लांच होगी फोल-फार्म है थरमल-इंफा-ड इमेजिग सेटलाइट पाई हाई रेजलुशन न बेचती रहेगी बस आपको इतना याद रखना है डिटेल पिक्टर से लेने के लिए इस और फ्रेंच की जो एजनसी है वो दोनों मिलकर बना रही है इस तृष्णा सेटलाइट को ठीक है डिस इस क्लियर नेक्स्ट इस पेस्ट मिशन यह इंपोर्टन है पेस्ट मिशन क्या देखो नासा ने लांच करा है पेस्ट मिशन यह इसका काम क्या है टू स्टडी ओशन एंड एटमॉस्ट इसका पेस्ट की फूर्फाम ही है प्लैंक्टॉन एरोसोल क्लाउड ओशन एकोसिस्टम मतलब जो स्पोस करो एटमॉस्ट्फियर में एरोसोल होते हैं छोटे वाटर बॉड़ी होते हैं क्लाउड ओगे ओशन सिस्टम हो गया इन सब की स्टडी करने के लिए पेस्ट मिशन जो है वह किसका मिशन है नासा का मिशन एक्जाम में आएगा पेस्ट मिशन किसके लेटिड है टू स्टडी ओशन से इंटमॉस्ट्फियर बस इतना याद करोगे और क लॉऔर किसका मिशन था इस दो नहीं ये किसका मिशन है नासा का मिशन टेक है नेक्स्ट मूव करते हैं इसरो ने शक्सेस्फुली लॉंच कर आ एकस्पोसाइड को यह इंपोर्टन क्वेशन था । सैट मतलब एक्स रैंपोलरी मिटर सेटलाइट कर पीसल्व ओने इसको इसको सक्सेस्फफली लॉच करा इंडिया की उर्टार इस्ति सईपोलर सेटलाइट को यह तो इसनों आए सब्सक्राइट को लाउंच नवाग को इस इसमें हम क्या करेंगे बिसकली जो हमारे बहुत होल सागे पल्सर सागे न्यूटान स्टार सागे ठीक है यह साइज होते हैं कि डिफरेंट एनर्जी रेडियेशन रिलीज करते रहते हैं हम इन रेडियेशन को स्टैडी करेंगे विद्धा हैल्प एक्पोसेट और हमें इससे पता चलेगा कि बेसिकली हम लाइफ देखना चा यूवीका से याद रखो यूवा वी से विज्ञानी और के से कारेकरम तो यूवा विज्ञानी कारम मतलब यहां पर यंग बच्चों की बात हो रही है तो देखो वह बच्चे जिन्हों एर्थ क्लास कर लिया और वह नाइंथ पे लगे ना उनको बेसिकली इस फीचर के थ इसमें क्या है स्कूल चिल्डर जो हैं यंग साइंटिस्क प्रोग्राम के तहर इसमें क्या है कि स्कूल चिल्डरंस को एर्थ कर चुके और नाइंथ में लगे हार एक स्टेट यूटी से तीन तीन बच्चे उठाएंगे और उनको बैसिकली इस रोज है गाइड करेगा फोटा कूरा गोपी घोपी थोटा कूरा आपको पता है सिर्म अनाम इसली आङ spreadsheets इस तरह स्कराएं जो नेके जाती है तो जो फटा कुरा और स्पेस में श क्या चविकेश कर्यार बीव पहले इंडीय को प्रेस्पेस में बनें आं रहेज़ दिदेशी एस hablar इומס़े हैं बो के मिशन के तो बेसिकलिए उसमें क्या होता वह स्पेस में बहुत चार्ज करते हैं तो गोपी थोटा कूरा जो है पहले इंडियन बने तो यह पॉइंट आपको याद एक स्पेस एक्स की बात करें थे लॉन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ने लॉंच कर रहा है फर्स्ट बैच स्टार्लिंग सेटलाइट ठीक है डाइरेक्ट टू सेल लिए अगर आप शाम के टाइम में रात के अगर आप यह नहीं कि आप इसकी इमेज भी देख सकते हो ऐसे क्या होता है बहुत सारे स्टार्ज इगठे चलते वह आपको मूव करते हो दिखेंगे एक लाइन के अन्द ठीक है ऐसे मूव करते हैं अगर आपने असमान में देखा वी इन एक दो महीनों में क्योंकि स्टार लिंक सैटलाइज जो है वो वर्ल पर पूरी जगह ऐसे मूव करती है तो हमें यहां पर इंडिया में भी दिखती है तो मैंने पहली बार इनको देखा था थोड़े एक सब्सक्राइब नहीं थी कुछ बोलते मिसाइल से लाउंच होगी तब इस्टार लिंक ही नहीं है वह तो सारा वेस्ट वाला पोश्चन है दूसरे कुछ बोलते यह भगवान या कुछ ऐसी है स्पिरिच्वल का इंड वहां पर जोड़ गे बट मैंने देखा उनका तो मैंन प्रोवाइड करने के लिए हम इंडिया फोर्थ कंट्री बना है वर्ल्ड की जिसने अधित्य लवन को लग्रांच पॉइंट वन में लॉंच कर रहा है पहले इसके पहले यूसे ने यूरोपियन स्पेस अजन्सियों चाइना ने काम किया और किसी नहीं किया अब आपको प मैं आपको बता देता हूं एक तो याद रखना है अधित्या 11 मिशन किसके रिए संके स्टी के रिए किसने लॉंच कर रहा है इस रोने कहां पर लॉंच हुए कहां पर प्लेस किया लग्रांच पॉइंट वन पर इंडिया फोर्थ कंट्री बना इतना आप याद करोगे अब इसको बैलनस करते हैं इस इसको पहलत है ओ पॉयंट वन ठीक है ऐसे डिफ्रेंट लॉइंट फाहरो एम थो अर्द के पीछह सपॉन्ट को आप बाइचे सब्सक्राइ होसक्ए अगर मैं आपको बोलो अगर मेने आॉटर स्पेस को थेड़ी करना है ।ो उसको लग्रांज प को study करना है अगर हमें सन को study करना है तो हम लग्राइंच पॉइंट वन पे रखेंगे वह बैस्ट प्लेस इन स्पेस इमेजिनरी प्लेस जहां पर इनकी फोर्स जो है बैलन्स करते हैं कुद को रहता है इतना इंपक्ट नहीं होता तो बस इतना याद रखो लग्राइंच पॉ सब्सक्राइब यह इनकी प्राइब कंपनी जो हो रही है मून पे उसका नाम है जो इनका स्पेस्क्राइब में बहुत कुछ होता है छे महीने में तो कितना कुछ हुआ होगा बट वो सारा हमारे लिए पढ़ना ना ही हमारे ब्रेन में उसको रिटेन करना इस पॉसिबल ना ही इस रेलिवेंट फॉर एक्स तो जो भी इंपॉर्टन था स्पेस सेक्टर में ने करवा दिया अब आप पांसो जगह से वीडियो देखो कि क्या पांसो कि देखा हुआ भी बाकी पॉर्ष्टन पर इतनी महनत नहीं मारनी होती ठीक है और बाकी बीकरेंट अफेस में करवा दूँगा आज कंप्यूटर इंप सॉप्टर दो परशन हमारे हो जाएंगे बाकी परशन बाद में देखेंगे बहुत सारे बच्चे बोल रहें कि क्लासिस का क्या है अल्र ब्लेइस बनिये उनको साथ-साथ कवर करो गवर करो दूसरी बात की बात करेंगे बहुत सारे मुझे मेसेज़ेस आयों किसे मोग टेस्ट लेने की जरूत मैं आपको ओमार बेस्ट मॉक टेस्ट करऊंगा बहुत जल्दी प्रवाइड करूंगा बट मैं आपको चाहता आपको पहले 10-15 दिन में कुछ पढ़ा लूँ अच्छे एक confidence आ जाएगा पढ़ा ऐसे क्या मॉक दोगे ठीक है और मॉक ओमार बेस्ट ही देना क्योंकि आपने अपने एक्जाइम में और मार शीट भरनी आपको पढ़ना आना चाहिए ठीक है तो कवर कर लेते हैं सबसे पहला हमारा क्या है सब्सक्राइब करेंग और उसका काम यहां गया चाहिए नकी दो को ले लेता है तो सफ्ट्वेर की बैंकिंग क्रिदेश को चुरा लेता और चमल या शमलियन च्राइब लांच करते हो तो बहां से शमलियन च्राइब तो आपको याद इस इस आंड दो आपने याद नेक्स नाट्वार देटा सेंटर विल्बी स्टैब्लिष्ट वइसटैब्लिष हुआ है हाइदरबाद में और किसने इस्टैब्लिश कर रहा है Microsoft द्वारा यह भी आपको याद है डिजी कवच डिजी कवच अगर exam में पूछे डिजी कवच क्या है यह गूगल का प्रोग्राम है ताकि उनलाइन स्काम को क्या कर सकें कर सकें डिजी मतलर डिजीटल कवच मतला होता है प्रोटेक्शन जैसे हमारा कवच सिस्टम है इसी तरह प्रोग्राम फेस्बूक दे देगा मैटा देगा नहीं किसके लिए ऑन-lain को आपको पता होना चाहिए नेक्स रिलाइंस ने फिन लाइन लाइं के साथ एग्रीमेंट करें किसके लिए टेकनोलजी की रिसर्च के लिए तो चलता है आप शिक्टी की बारी है तो इस लाइंस ने किसके साथ साइन करा है फिन लैंड की उन्वेस्टी के साथ ताकि वह क्या करेंगे एक अबकर नियूज में था जब आया था नियूरा computer interface जिसे कहा जा रहा है किसने डाला कि कंपनी ने नियूरा लिंक ने बेसिकली इसका काम क्या है यह जो चिप इन्होंने डाली है यह चिप क्या करेगी यह ब्रेन हमारा क्या सोचता है क्या कर रहा है इसके एक्टिविटी को रिकॉर्ड करेगी और इसको ट्रीटमेंट के जुगलबंदी यह बहुत न्यूज में है जुगलबंदी किसने लॉंच करें सबसे फ़हली बाद माइक्रोसॉफ्ट ने लॉंच करें जुगलबंदी है क्या एए चैट बॉट है चैट बॉट है जैसे आपने चाहिपीट का नाम सुना होगा तो यह मल्टिलिंग्वल है इंडिया के लिए में कोई हैं तो उनको कोई भी इंफर्मेशन चाहिए तो उनको मिल जाएगी बाइस हमारी ऑफिशल लेंगे उसमें से दस तो यह कवर कर चुका था अभी तक अभी इसमें और भी आड कर दी गई होंगे तो जुगलबंदी के बारवे आप याद रख अभी बहुत नीचे है इस फिल में जपान साउथ कोरिया चाइना यह कंपनी बहुत आगे चाहिए इवन यूस से ठीक है नेक्सित बाहर तो प्रेटिंग सिस्टम जिसे बोलो यह क्या एक इंडिजिनेसली हमारा खुद का डेवलप किया हुआ ऑपरेटिंग सिस्टम है किस आपका कंप्यूटर वक करेगा तो प्रेटिंग सिस्टम जो है इसे लिए हमने अपना इंडिजिनेसली डेवलप किया तो इस तरह से आप इसको याद कर सकते हो नैस्ट केरला जो है वह पहली स्टेट बने इंडिया में जिसने अपनी ही इंटरनेट सर्विसिस को लॉंच कर रहा ऑल्दो यह पुरानी न्यूस हो चुकी है इंपोर्टन है आपका एक्जैम तो नहीं आपके लिए तो इसके लिए है आपको यह भी याद करना है केरला जो है पहली स्टेट बने इंडिया में इसके अपनी इंटरनेट सर्विसिस हैं ठीक है तो मैं यहां पर पीडिएफ इंक्लूड कर दिया हेल्थ मैडिसन हो गया डिफेंस हो गया मैं चाहता तो मैं आज आपको पढ़ा सकता था बड़ म का लिंक डिस्क्रिप्शन में अध्यान से सुन लो बाद उसको जुरूर जोइन करो वहीं पर मैं आपको प्लेलिस्ट बनी हुई है या जाकि आपने अच्छे से कर सकते हो ठीक है और मौक टेस्ट के लिए मैं आपको शेडूर प्रवाइड कर दूंगा बहुत अच्छे व जो बिल्कुल exam oriented होंगे और आपको exam में बिल्कुल help करेंगे OMR based test ही हम देंगे क्योंकि हमारा final paper OMR based होना है ठीक है this is it for today और अगर आपको ये lecture पसंद आ रहा है हमारा initiative पसंद आ तो आप comment section में comment कर सकते हो जो जो चीज़ें आपको चाहिए जिसके related video आपको चाहिए आपको this is it for today thank you so much for watching